दोस्तों, crypto fear and greed index के अलावा अगर सबसे बढ़िया तरीका है पता लगाने का बिटकॉइन का बॉटम आ गया है, वो है सेंटिमेंट्स। कल के वीडियो पर कमेंट्स थे Bitcoin is a fraud against humanity, लोग पर्सनल अटैक करना शुरू कर देते हैं, कहाँ गया तुम्हारा बयालीस हज़ार दो सौ का बॉटम, विदाउट ऑब्वियसली वो लोग हैं जो जो वीडियोस ध्यान से नहीं सुनते होंगे। बयालीस दो सौ, चालीस हज़ार दो सौ, दो टारगेट्स थे, चालीस दो सौ के हम बिल्कुल नीचे हैं। लंबी विक्स आती हैं, हम भगवान नहीं हैं, हम प्रिडिक्ट करना नहीं जानते, हम गलत हैं, बट लोग एक्सपर्ट फिर बन जाते हैं। पैंतीस हज़ार आने वाला है, सब बॉक्स टूट जाएंगे, सेल ऑफ हो जाएगा। I think मैंने पिछले छः महीने में इतने ज़्यादा नेगेटिव कमेंट्स एक वीडियो पे नहीं प्राप्त किए थे, तो मुबारक हो। <laughs> इसका मतलब शायद बॉटम हमारा आ चुका है। आज सुबह बिटकॉइन ने कुछ वापसी करनी शुरू की है। हमारा जो दूसरा ऑरेंज बॉक्स था, कल की वीडियो में उन्होंने बताया था कि उसके अंदर जाना हम नहीं मानते कि संभव है, पर एवरीथिंग इज पॉसिबल. अगर हम उस ऑरेंज बॉक्स के अंदर जाते हैं तो उस ऑरेंज बॉक्स का बॉटम हमारा अगला टारगेट होगा। खैर, we are not going to waste your time. हम बात करेंगे ग्रे स्केल के स्टेटस के बारे में और कितने बिटकॉइन बिक रहे हैं। हम बात करेंगे बिटकॉइन की हाल्विंग ईयर्स में आने वाले ड्रॉडाउन्स के बारे में, जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि अगर हम गिरते हैं तो हम कितने प्रतिशत तक गिर सकते हैं। <clears throat> बिटकॉइन के फियर एंड ग्रीड इंडेक्स के बारे में बात करेंगे, फ्रैंकलिन टेम्पल्टन के बारे में, माउंट गॉक्स के बारे में बात करेंगे कि जो कि एक नया फंड आने लगा है मार्केट में। ये सारी चीज़ें अगले सात आठ मिनट के अंदर। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। टाइम पर वीडियो प्राप्त करने के लिए सब्सक्रिप्शन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मेरी एक कमी है कि मैं वीडियो एक फिक्स समय पर नहीं बनाता हूँ, कभी फाइव पी एम, कभी टू पी एम, कभी रात को बारह बजे, और कल मैं वीडियो नहीं बना पाऊंगा क्योंकि कल मैं किसी इवेंट के लिए बैंगलोर जा रहा हूँ। तो बात कर रहे थे हम बिटकॉइन के प्राइस एक्शन के बारे में। ऑरेंज बॉक्स पे रेजिस्टेंस मिली, ऑरेंज बॉक्स पे सपोर्ट मिली। अब ऊपर वाला जो ऑरेंज बॉक्स है, पहले वो ज़बरदस्त सपोर्ट था, बिटकॉइन को नीचे नहीं आने दे रहा था, अब वो बिटकॉइन को अंदर घुसने नहीं दे रहा है। सिंपल सी बात है। नीचे वाला ऑरेंज बॉक्स सपोर्ट बना हुआ था, अभी भी बना हुआ है। और मेरे technicals from last six years of experience, पूरी मेहनत जो ऑरेंज बॉक्स और लाइन खींची है, जब फेल हो जाते हैं ये आंकड़े तो लोग उसको हेट करने लगते हैं। Otherwise people swear by this, people लोग इसकी सौगंध खाकर ट्रेड लेते हैं कि मैं अगर शॉर्ट लूंगा तो इस ऑरेंज बॉक्स पे लूंगा, मैं इस लॉन्ग लूंगा तो इस ऑरेंज बॉक्स पे लूंगा। We have thousands of our fans जो इसके, इसके मुरीद हैं। बट एनीवेज, ग्रे स्केल ने सत्रह हज़ार बिटकॉइन और डिपॉजिट किए थे। ये कल की खबर है, कल शाम की खबर है। अगर आप देखें ट्रेंड वाइज, हालांकि ग्रे स्केल के पास सिर्फ पाँच लाख बिटकॉइन बचे हैं, साढ़े पाँच लाख, उनके पास एक समय साढ़े छः लाख हुआ करते थे। जो पेस है ग्रे स्केल के बिटकॉइन को कॉइन बेस पर भेजने की सत्रह हज़ार एक सौ, वो कम होती जा रही है। पहले दिन उन्होंने पच्चीस हज़ार भेजे थे, फिर बीस हज़ार, अब सत्रह हज़ार। और इस बात की कोई गारंटी नहीं, मैं ग्रे स्केल के लिए काम नहीं करता हूँ और I am sure grey scale ने अपने एम्प्लॉयज़ को भी नहीं बताया होगा कि उनका सेलिंग प्लान क्या है। मैं सिर्फ लॉजिक पे काम करता हूँ और मैं ये हूँ, बार बार आपसे पूछ रहा हूँ कि अगर आप ग्रे स्केल के सीईओ होंगे, क्या आप अपनी आंखों के सामने रोज़ पाँच सौ सात सौ मिलियन के फंड्स को बाहर जाता हुआ देख के खुश होंगे?
Going to BlackRock, going to Fidelity, या आप अपनी जो जिद है कि हमने 1.5% फी लगा रखी है जिसके चलते लोग ग्रे स्केल का बिटकॉइन ट्रस्ट बेच रहे हैं, उसको वापस लेंगे। ये एक चैप्टर है जो मैं साइड में रखता हूँ, रोज बात करता आ रहा हूँ। मैं बात करूंगा एक मिनट के लिए माउंट गॉक्स के बारे में, और माउंट गॉक्स के थ्रू आपको एक बड़ी साक्षात्कार मिलेगा, बहुत रियलिटी चेक मिलेगा। माउंट गॉक्स सबसे बड़ा हैक है दुनिया का आज तक का बिटकॉइन के लिए, 2014 में हुआ था। और हर तीसरे महीने एक खबर आती है कि माउंट गॉक्स अपने यूजर्स को, जिन्होंने 2014 में जिनके पास बिटकॉइन थे, जिन्होंने माउंट गॉक्स जापानीज एक्सचेंज पर रखे हुए थे, वो वापस लौटाने शुरू कर देगा। और हर तीन महीने बाद ये खबर आती है कि वो इस चीज़ को एक्सटेंड कर रहे हैं। बट मैं <clears throat> ये खबर इसलिए आज फिर से कवर कर रहा हूँ, जनवरी 23 की खबर है कि ग्रे स्केल एक फंड है, माउंट गॉक्स एक फंड है, यूएस की गवर्नमेंट के पास भी एक लाख बिटकॉइन है, वो भी कभी भी बेच सकते हैं, ये एक फंड है, राइट। और ऐसे आप कई सारे फंड ला सकते हैं। टेस्ला अपने पचास हजार बिटकॉइन बेच देगा, ये एक फंड है। माइक्रो स्ट्रेटजी बिटकॉइन बेचकर बिटकॉइन प्रॉफिट बुक करने का ये एक फंड है। ये कहाँ जुड़ता है अगर हम तार को जोड़ें, ये जुड़ता है फंड से और फियर एंड ग्रीड से। मार्केट में जब जब ग्रीड आती है, जैसे अभी हम अड़तालीस हजार का डॉलर का जब बिटकॉइन था तो मार्केट में एक्सट्रीम ग्रीड थी, बट बार बार ग्रेविटी की तरह, गुरुत्वाकर्षण की तरह फियर जो है वो ग्रीड को नीचे खींचता है। ये हमेशा याद रखिए कि बिटकॉइन अभी फिर से पलक झपकते ही, मैं नहीं प्रेडिक्ट कर सकता, कोई भी यूट्यूबर नहीं प्रेडिक्ट कर सकता, माइकल सेलर भी नहीं प्रेडिक्ट कर सकता, बट पलक झपकते ही बिटकॉइन पचास हजार पे चला जाएगा और फिर हम सब बुलिश हो जाएंगे, सब रोहित शर्मा को प्यार करने लगेंगे, पर हम एक फंडामेंटल चीज भूल जाएंगे कि जब ग्रीड आती है तो फियर भी आता है। बिटकॉइन इस समय फियर में जाने लगा है और सारे लोग जो है वो फियर की बातें करने लगे हैं। मैं बहुत बुलिश हूँ, मैं हमेशा बुलिश हूँ। जब जब ऐसा फियर आता है मैं आपको याद दिलाता हूँ कि I am बुलिश दोहराओ और कमेंट्स में लिखो। अब क्या हो रहा है, आर्थर हेयर, जिसको मैं दो महीने तक मैं इनका बहुत बड़ा फैन था, क्योंकि दो महीने पहले तक ये, दो हफ्ते पहले तक ये कहते हैं कि बिटकॉइन एक मिलियन डॉलर का होगा। आप सर्च कीजिए Arthur Hayes Hayes one million bitcoin, और आज ये कह रहे हैं कि बिटकॉइन अब तीस हजार से पैंतीस हजार पे सपोर्ट प्राप्त करेगा। क्यों? हमें कोई हक नहीं बनता। यस, मैं उस, इस, उस व्यूअर का कमेंट सिर आंखों पे लेता हूं जिसने कहा था कि आप तो चालीस हजार दो सौ के मुरीद थे और बिटकॉइन क्यों अड़तीस नौ सौ तक चला गया, क्यों आपका जो टारगेट है वो ग्यारह सौ डॉलर से मिस हो गया। मैं उनकी क्रिटिसिज्म को लेता हूं क्योंकि मैं अगर बुलिश हूं तो मैं हमेशा बुलिश हूं, मैं अपने टारगेट चेंज नहीं करता हूं, वो हमारे किसी एस्टिमेट के बेसिस पे थे। बट अगर आर्थर हेयर्स की माने, मैं उन लोगों के बारे में टिप्पणी यहाँ पर कर रहा हूँ जिनके टारगेट चेंज होते रहते हैं, तो भी बिटकॉइन ग्यारह परसेंट ही दूर है उनके टारगेट से, पैंतीस हजार से। और फिर दोहरा दूं कि मैं जितने मर्जी बुलिश हूं, मैं जितने मर्जी टारगेट लूं, मैं जितना मर्जी स्ट्रांगली बोलूं चालीस हजार दो सौ, और इस समय बिटकॉइन का प्राइस चालीस हजार दो सौ के आसपास ही होवर कर रहा है अगर आप देखें तो। बट कोई भी प्राइस ऐसा नहीं है बिटकॉइन में, क्रिप्टो में जो इनडिस्पेंसिबल है। तो आप याद रखें, बिफोर आप किसी भी बिटकॉइन, किसी भी यूट्यूबर के फैन बने, मेरा फैन आप मत बने, किसी के भी बने या किसी का क्रिटिसिज्म करें, तो हमेशा याद रखें कि बिटकॉइन में, क्रिप्टो में हजार कारण है जो क्रिप्टो को कभी भी तीस परसेंट डाउन लेके जा सकते हैं, उसको मत भूलें। और हर समय कैश अपने पास रखें। अभी क्या होगा ना, आज कल कोई नहीं खरीदेगा, आज भी कोई नहीं खरीदेगा, पर जब बिटकॉइन पैंतालीस हजार पे जाएगा तो अधिकतर लोग लॉन्ग लेते हैं अपने ऑल्ट कॉइन्स पे। तब अगर आपको लॉन्ग लेना है अपने फेवरेट ऑल्ट कॉइन्स पर, मैं नहीं बताऊंगा किस ऑल्ट कॉइन पर, बट अगर आप उसमें विश्वास करते हैं तो आज लेना, आज हिम्मत करें, क्योंकि बिटकॉइन अड़तालीस हजार से करीब बाईस परसेंट डिप ले चुका है। और हम हिस्टोरियंस हैं, हम टेक्नीशियंस हैं, हम डेटा एनालिस्ट हैं, तो हम तो सिर्फ डेटा के बेसिस पे कहेंगे ना। बेंजामिन कोवेन ने बहुत अच्छा एक चार्ट बताया जो मैं तीन चार महीने पहले कवर कर चुका हूं। आपको याद होगा कि बिटकॉइन के बुल रन्स के अंदर ड्रॉडाउन्स कितने बड़े-बड़े आते हैं, बिटकॉइन के हाल्विंग के दौरान कितने बड़े-बड़े डंप आते हैं। ये पिछली तीन हाल्विंग्स का एक स्नैपशॉट है और देखें आप, अनरियलिस्टिकली तीस परसेंट का डंप आता है, पचास परसेंट का डंप आता है, कोविड के टाइम पे सत्तर परसेंट का डंप आया था। क्या कोविड के बराबर का कोई कारण आज पनप नहीं कर सकता? जरूर कर सकता है। इसराइल की लड़ाई देखिए, पाकिस्तान और ईरान के बीच में बमबारी हुई है। ये सब चीजें किसी भी समय बड़ी एस्केलेशन का समय ले सकती हैं, <coughs> बड़ी एस्केलेशन का रूप ले सकती हैं। तो क्यों हम इतने ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं या इतने अंडर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कि अब बिटकॉइन खत्म है? बिटकॉइन बॉटम आउट कर चुका है दोस्तों, और ये नैरेटिव, ये सब बेरिश लोग सब बुलिश हो जाएंगे दो दिन के अंदर अंदर, ये सब भूल जाएंगे कि इन्होंने पैंतीस हजार के टारगेट दिए थे। मेरा काम है बुलिश रहना और आपको बुलिश करके रखना। Franklin Templeton, BlackRock, Fidelity सब भर भर के बिटकॉइन खरीद रहे हैं। आज जितना ग्रे स्केल बेच रहा है उससे ज्यादा खरीदी हो रही है, बस आप ये चीज याद रखें। और आपको कमेंट में आज के गिव अवे सवाल के लिए एक चीज बतानी है कि <coughs> इस समय फियर एंड ग्रीड इंडेक्स कितने पे है और वो क्यों अपने बिटकॉइन बॉटम के नज़दीक है फियर एंड ग्रीड इंडेक्स, ताकि आपको याद रहे कि फियर एंड ग्रीड इंडेक्स सबसे बड़ा ड्राइवर है बिटकॉइन की वापसी का और वो बॉटम कर चुका है। अपना यूएसडीटी एड्रेस डालना मत भूलिए। अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।